देखें ये बात मैं इसलिए कह रहे हुए कि जो भी वैक्ति समाज में काम करता है और चरित्र की बात सबसे महतपूरी यहाँ पर मैंने इसलिए उठाए क्योंकि जितने भी हमारे महनपूरुस रहे हैं उनके चरित्र पर आज भी एक ऐसा दाग नहीं रहा कि कोई वैक्ति उन हाँ नहीं सकता लेकिन जिस तरह एसे बहुजन महानपूर्स का नकाब ओड कर लोग चरित्र करते समाज की बहन बेटियों के साथ में खिलवार करते और उन्हीं के समाज के लोगों के पैसा लेकर उर नी से आयाशी करने का काम खरते तो सवाल बहुत बड़ा खड़ा होता ह मेडम आपके चैनल पर वीडियो लगी है तुमें पड़े गंभीर आरोप आपने लगाए है किसी बहुजन नेता पर देखे आरोप नहीं है वो क्योंकि मैं कोई भी बात करती हूं क्योंकि मैं मीडिया में भी कापन करती हूं और मैं तथ्या के आधार पर सबूतों के आधार पर ही किसी बात को रखती हूं और उसी कड़ी में मैंने जो वीडियो डाला है बिल्कुल मैंने सप्ष्ट कहा है क्योंकि आज हम देख रहे कि बहुजन समाज में बहुत सारे नेता ऐसे निकल कर आ रहे हैं जो महानपुरसों क की बात करते हैं बावा साब की बात करते हैं उनके आंदोलन को आगे बढ़ाने की बात करते हैं बहुजन समाज में जितने भी संत महानपुरस जन में उनको आगे बढ़ाने की बात करते हैं लेकिन अगर हम उनका दूसरा चेहरा देखे उस चेहरे के लावा जिस चेहरे को उन्होंने बहुजन महानपुर्सों से ढखा हुआ है अगर हम उस चहरे की बात करें तो कहीं ना कहीं वो हमें समाज के उबढ़ते हुए नेता नजराते हैं हम उन पर विस्वास थापित करते हैं हम उनको एक आदाश नेता के रूप में कि हाँ कलको आने वाले भविश्य में ये लोग देश की कमान को समा लाइए और बहुजन समाज की क या मिलने के लिए भी बुलाया तो समय निकालकर जब मैं उसके पास गई और जब मैंने उसकी कहानी सुनी तो मेरे रोंग्टे खड़े हो गए और मेरी आँखों से आंसु जलग गए कि इतनी दर्दनाग घटना और उस वेक्तिने की जो अपने आपको बहुजन महानपुर्सों का अनुवयाई कहता है कि मैं इन महानपुर्सों की विचारधारा को आगे बढ़ने का काम कर रहा हूं घटना कुछ इस तरह से पिछले कई महीने से महीने नहीं बल्कि महीने से तो उफ़ लड़की परेशान में पिछले तो साल से लेकिन घटना है तीन साड़े तीन साल पहले की समाज में एक ऐसा नेता है जो बहुजन महानपुर्सों का अपने आपको उत्रादिकारी बताता है लेकिन जब उस बिटिया ने उस वैक्ति की जो सच्चा ही है वो मुझे बताई तो मैं सोचने पर मजबूर हो गए और बहुत सारे सवाल मेरे सामने खड़े हुए क्या मैं उस वैक्ति के लिए वीडियो बनाऊं या समाज से उस लड़की के लिए आवाज उठाने के लिए समाज को संगठीत करूं या मैं उन बड़े-बड़े नेतां से जो समाज म मुझत जीवन से जो खिलवाड हुआ है उसकी भावनाव के साथ में जो चाहरिक सोषन हुआ है उसके उसको न्याय दिलाकर और समाज जितने ही बहन बैटें आजकर हम देख रहे हैं कि समाज जो लोग काम कर रहे हैं समाज की बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाती हैं कि हो सकता पहले उनका समझोता हुआ अब समझोते पर बात नहीं बननी हो इस विरकार के ज़्यादे मामले आते हैं आप बिल्कुल आपने सही कहा है पूरी जो घटना करम है जो मेरे पास आया है सबूतों के आधार पर मैं उसी पर बात करूंगी सना तो मैं सबूतों से इधर ज नोट तो इस तरह की बाते करता है जब वो लड़की बताती कि मैं शादी शुदा नहीं हूं तो उनकी वारतालब और आगे बढ़ती है और बात इतनी बढ़ती है कि मुलाकात तक बात आती है और वो वैक्ति उस लड़की को ये कहता है कि मेरे ओफिस में चलो कुछ सब्सक्राइब यूद्र को नहीं होता है कि ना तो कोई संगठन का पर दारदीकारी रही होता है उसका जो ओफ नहीं बलकि वो रहा होता है ओप पर उस लड़की को हो पहला कर फूसला करी नहीं बलकि उसके साथ में जबर दस्ती हो सरी एक संबंद बनाने के करWow ते मेरे मेरी भी सीमा है मैं कब तक इनतीजार करूं जब वह लड़की कि प्रेसराइज करती है तो वह वैक्ति जो कि अपने आपको अन्याई कहता है महानपुर्सों का जो कि बहुजिन महानपुर्स है वह साफ साफ कहता है कि हिडन कैमरे से मैंने तुम्हारी अशलील वीडियो बनाई है अगर तुम ज्यादा करोगी तो इसको मैं सोचल मीडिया अब नी हो यह प्लमला करना करक्depth अपुसे में विलकुल साफसाफ मना कर रिये जो कि अपने आपको नेता कहता है कुछ भी कहता है उस वैक्ति ने साफसा उस लड़की को मना किया तो उस लड़की ने कहीं ना कहीं एक नियाला से मामले मैं एफ फ य सब्हों चल रहा है केसी चल रहा है और इतना ही नहीं जब विती है क्योंकि और छोंध च्छोटे मोड़ने अड़केट्स कर र tut tao रेकिन के साथ में आता है जो क्या अपने आपको 0 येता कहता है उसके साथ में कम से कम 40-50 वकील आते हैं और ये दिखिए इसमें एक चीज हो रहा है पुलिस परसासन से लेकर कोड तक के उस लोग सभी लोगों को उसने खरीद रखा है मतलब उस वैक्ति का दब दबा इतना है कि वह लड़की अभी पिछली डेट से रहती उसन लड़की ने उस लड़की पर एक मुकदमा दायर किया उसको बोलता है कि भाई इसने मेरे से 8-9 रुपे लिये थे अरभी मेरे पैसे दे नहीं रही है लेकिन साथ तारिकों खारीज हो जाता है मुकदमा लड़की के फेवर में जाता है वह पूरे तथ्यार निकालकर उस ल मैं चाहते हैं कि समाज के जो बेटिया बेटे हैं वह उजागर रहे हैं मतलब भोस्यार रहे हैं मैं चाहती हूं कि यह घटना बहुत बड़े सतर्थ पर सामने निकल कर आनी चाहिए और जो वैक्ति इस तरह की घटना को अंजाम दे रहा है उसका भी चेहरा उजागर होना चाहिए तो कि समाज में जो लोग मिशन मोमेंट के नाम पर उनको लाको करोडों रुपए डोनेशन देते हैं यह सोचना पड़ेगा कि उनकी खुद की आयाशियों पर लग रहा है यह बहुत बड़ा सवाला रोश समझना पड़ेगा यहां पर लोगों कि जो लोग कि सी भ कि लोग विश्वास स्थापित नहीं कर पाई सभाए गासी राम के जीदे जी लोग स्थापित नहीं कर पाए विश्वास लेकिन गलती है यह लेकिन यहां पर एक सवाल यह वी है क्योंकि कुछ लोग यह भी कह रहे हैं कि उस लड़की कि भी कहीं नखें कहीं घलती है देखें के गलती है हो सकता है मैं मानन रही हूँ कोई आपर यहां पर, जब किसी को पड़ावित करता है अपनी पारतीष्टा जैस यह लगातर शादी का हवाला देता है उसके साथ में सपने संजोता है और यह जह मैं इसलिए पूर्टी करने के लिए लगातर इसके जो सकता है कि सब पूर्पित एक सि अपने आप को समाजी कहता है एक सामाज कि ए Sep같 आपने आपको महान पुर्सों का उत्रा अधिकारी कहता है तो ऊत्रादिकारी कोई को सिप offend ndon निचे लारीं कुसी पाटी से नहीं जुड़ी हो तो मैं नीजी हो सकती हूं वो मेरा नीजी फैसला हो सकता है वो मेरी डाग्य लाइफ में घटि गटना हो सकते लेकिन अ Apply आज में आके समाज के लिए बुलंद आवाज और मुखरूब से आवाज परसनल मामला वही चीज आपने कह दी कि जिस तरह से बाबा साब सब्सक्राइब में बहुत धरम को ग्रहन किया जब उन्होंने बहुत धरम करेंड किया तो खाली बाबा साब ने अपने लिए समाज के लोगों को दिशा और दशा देने के लिए क्या जो कि कही ना करनी रूडिवाद परमपरा अडंबर में उल्चा हुआ और वही चीजा कर रहा है मन्चों में काभी बीड़ी कटी करता है बहुत सारे लोगों को बलाता है तो उसका ही बताएं मुझे नीजी मामला कैसे पर बात बात समाज में काम करता है और चरित्र की बास सबसे महतब पूर्ण पूरूश रहे हैं उनके चरित्र पर आज भी ऐसा नहीं रहा की कोई वैक्ति उपर उंगली उठा सके तो इसलिए मैंने बात कहिये कि समाज में काम करने वाले वैक्ति का चाएं वो किसी भी आध सकता है लेकिन जिस तरह से बहुजन महानपुर्स का नकाब ओड़कर लोग चरीतर से खिलवाड करते हैं समाज की बेहन बैटियों के साथ में खिलवाड करते और उनी के समाज के लोगों से पैसा लेकर और और इसे प्रियाशी करने का काम करते हैं तो सवाल बहुत बड़ा खड़ा होता है और मैं उम्मीद करूंगी कि ऐसे मुद्दों को बड़े इस तरह पर उजागत करना चाहिए तो कि उस बेटी को न्याय मिल सके और मैं इंतजार करें कि इस मुहिम को जादा से जादा लोग चला है और